नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है Manoj Ki Filmi Duniya में। हेमा मालिनी और धर्मेंद्र ने एक साथ कई सुपरहिट फिल्में दी हैं। इनकी फिल्में आज भी दर्शकों के बीच बेहद चाव के साथ देखी जाती है। आज यह बतौर शादीशुदा कपल बनकर चवालीस साल सुर्खियों में रहे हैं। पिचहत्तर साल के हो चुकी हेमा मालिनी आज जहां राजनीति में नाम कमा रही है, वहीं अट्ठासी साल के हो चुके धर्मेंद्र आज भी फिल्मों में एक्टिव हैं। हालांकि इस कपल के चाहने वालों को इस बारे में नहीं पता होगा कि एक बार धर्मेंद्र ने हेमा मालिनी संग काम करने से मना कर दिया था, वो भी तब जब हेमा के नाम की तूती पूरे बॉलीवुड में बोला करती थी। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। हेमा मालिनी ने अपने कैरियर में सौ से भी ज़्यादा फिल्मों में काम किया है। उन्हें बॉलीवुड में अपने समय के हर सुपरस्टार के साथ जोड़ी बनाई है। हालांकि उनकी जोड़ी सबसे ज़्यादा धर्मेंद्र के साथ पसंद की जाती थी। हालांकि अस्सी के दशक में जब बॉलीवुड के मशहूर डायरेक्टर राजेंद्र सिंह बाबू इस हिट जोड़ी को एक साथ लाने का प्लान किया तो धर्मेंद्र ने उनकी मुरादों पर पानी फेर दिया। उन्होंने फिल्म करने से मना कर दिया था। यह वाकया उन्नीस सौ चौरासी की हिट फिल्म सरारा के दौरान की है। इस फिल्म को राजेंद्र सिंह बाबू ने डायरेक्ट किया था। यह उस साल की सबसे बड़ी बजट में बनी फिल्म थी। हालांकि फिल्म से जितनी उम्मीदें थी उतनी दर्शकों को लुभा नहीं पाई। इसका सबसे बड़ा कारण धर्मेंद्र को माना जाता रहा है। सरारा फिल्म को धर्मेंद्र ने करने से मना कर दिया था, जबकि इस फिल्म की पहली पसंद धर्मेंद्र ही थे। हेमा मालिनी के ऑपोजिट धर्मेंद्र को लिया गया था। धर्मेंद्र ने पहले फिल्म के लिए हामी भी भर दी थी, लेकिन अचानक वो किसी और प्रोजेक्ट में बिजी हो गए और उन्होंने यह फिल्म करने से मना कर दिया। अंत में यह फिल्म Rajkumar के हाथों में चली गई। वो पहले से ही चाहते थे कि वो इस फिल्म को हेमा मालिनी के साथ ही करें। उनकी ये इच्छा पूरी हुई। फिल्म में वो हेमा मालिनी के ऑपोजिट देखे गए थे। Rajkumar के अलावा फिल्म में बतौर लीड एक्टर शत्रुघ्न सिन्हा और मिथुन चक्रवर्ती भी थे। कहा जाता है कि धर्मेंद्र के मना करने के बाद मेकर्स ने शत्रुघ्न सिन्हा, मिथुन चक्रवर्ती और Rajkumar के नाम पर फिल्म को भुनाने की कोशिश की, फिल्म के पोस्टर को देखकर लोगों को यही लगा कि ये तीन हीरो वाली फिल्म है। हालांकि थिएटर जाने के बाद दर्शकों को लगा कि उनके साथ ठगी हुई है, क्योंकि फिल्म में मिथुन का रोल नाम मात्र का था। ऐसे में दर्शक इस फिल्म को लेकर काफ़ी खफा हो गए थे। सरारा फिल्म में हेमा मालिनी, Rajkumar, Shatrughan सिन्हा, Mithun Chakraborty के अलावा टीना मुनीम, विजेंद्र घाटके, रंजीत, शक्ति कपूर और कादर खान ने भी अभिनय किया था। धर्मेंद्र के साथ जोड़ी नहीं बन पाने पर भले ही Rajkumar खुश हो गए थे, लेकिन हेमा मालिनी का दिल तोड़ दिया था धर्मेंद्र ने। दोस्तों, मैं अपना वीडियो यहीं समाप्त करता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को tata bye bye, take care.